कि ये हुआ हमारा ओवरलोड कंडीशन और ये हुआ हमारी पार्ट लोड कंडीशन, तो बीच में हुई कहीं लोड की मैक्सिमम कंडीशन। तो टरबाइन का ग्राफ जो है वो जनरली सारे ऐसे आएंगे, ये याद रखिएगा, सारे ग्राफ जो है वो ऐसे आएंगे, मतलब किसी ऑप्टिमम लोड पे मैक्सिमम एफिशिएंसी, पार्ट लोड पे कम और ओवरलोड पे भी कम। क्लियर है? तो ये चीज ध्यान रखनी है आपको। तो यहां पे वो पूछता है कि पार्ट लोड में सबसे बेटर टरबाइन कौन सा होता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि पार्ट लोड में सबसे बेहतर एफिशिएंट टरबाइन कौन सा होता है, तो मींस जहां लोड वेरिएशन होता है, ऑप्टिमम लोड से कम चले जाता है, वहां पे मैक्सिमम टरबाइन जो है, मैक्सिमम एफिशिएंसी कौन सा टरबाइन देता है, तो तब याद रखिएगा ऐसे में पार्ट लोड की साइड में, चलो पहले मैं ग्राफ बना देता हूं, उसके बाद आपको उसकी चीजें बता दूंगा। ठीक है, कुछ इस तरह से यहाँ पे मैंने चार लाइनें ड्रॉ करी हैं, जिसमें ये लास्ट वाली जो है वो थोड़ा सा इसको कट भी मारती है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं अगर आप नहीं भी दिखाओगे उसे, कुछ इस तरह से। अब याद रखिएगा सबसे ज्यादा एफिशिएंसी देने वाला ये है पार्ट लोड कंडीशन, ये है ओवरलोड कंडीशन। तो सबसे ज्यादा एफिशिएंसी देने वाला लोड वेरिएशन में वो है आपका कैप्लन, कैप्लन, ठीक है। तो सबसे अच्छी जो है वो आपको कैप्लन देता है। तो कहीं पूछता है पार्ट लोड में सबसे एफिशिएंसी किसकी, तो याद रखिएगा कैप्लन, ठीक है। लोड वेरिएशन में पूछता है सबसे ज्यादा एफिशिएंसी लोड वेरिएशन में किसकी बेटर रहती है, तो याद रखिएगा कैप्लन। उसके बाद आता है पेल्टन, उसके बाद आता है आपका पेल्टन, ठीक है। उसके बाद जो एफिशिएंसी होती है बेटर वो है पेल्टन की। उसके बाद आता है आपका फ्रांसिस, ठीक है, ये मेन आ गए आपके। उसके बाद जो लास्ट वाला हमारा ग्राफ होता है वो है प्रोपेलर, ठीक है ना। तो ये ऐसे भी याद रखना आप कि एफिशिएंसी अगर हम लोड के हिसाब से देख रहे हैं तो सबसे बेटर है आपका कैप्लन, उसके बाद पेल्टन, उसके बाद जो है फ्रांसिस और उसके बाद जो है प्रोपेलर। तो ऐसे भी इसको आप याद रख सकते हैं, that is important graph, ठीक है ना, that is important graph जो आपको पूछा जा सकता है। और क्या होता है, वैसे तो हम पेल्टन बोलते हैं, लेकिन एक बहुत कम वैल्यू होती है जहां पे फ्रांसिस भी थोड़ा सा ऊपर चले जाता है कई बार कैप्लन से, लेकिन चलिए उसको इतना ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। जहां क्वेश्चन आएगा तो तब देखेंगे किस तरह का है क्वेश्चन। तो ये थोड़ा सा एक याद रखेगा, इंपॉर्टेंट है, कोई ना कोई क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेगा एक आध, पर ये बहुत कॉमन क्वेश्चन नहीं है, मतलब वही मैं कह रहा हूँ, एक आध क्वेश्चन जो है वो देखने को मिल जाते हैं। क्लियर है?
समझ आ गई इतनी बात? नाउ अब कांस्टेंट हेड कर्व जो है वो दूसरे क्वेश्चंस आते हैं कांस्टेंट हेड कर्व के, ठीक है। मैं सारे कर्व यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ, मेन कैरेक्टरिस्टिक कर्व या इस तरह कर्व वो इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि वो सारे कर्व ऑपरेटिंग कैरेक्टरिस्टिक या मेन कैरेक्टरिस्टिक कर्व ये सब नहीं आपसे पूछता है। आपसे पूछता है इसके बाद सीधा सीधा कांस्टेंट हेड कर्व। अब कांस्टेंट हेड कर्व आपको डिफरेंट डिफरेंट गेट ओपनिंग्स के लिए पूछे जाते हैं, जिनको हम मेन कैरेक्टरिस्टिक कर्व भी बोलते हैं। तो याद रखिएगा, इनको हम मेन कैरेक्टरिस्टिक कर्व भी बोलते हैं, कर्व्स भी बोलते हैं, या फिर कांस्टेंट हेड कर्व्स भी बोलते हैं। Curves for different gate openings, ठीक है। डिफरेंट गेट ओपनिंग्स मतलब जैसे जैसे हम गेट को ओपन करेंगे वैसे वैसे जो है आपका जो परफॉर्मेंस जो है वो चेंज होती रहेगी। तो गेट को ओपन करना मतलब एक तरह से फ्लो को बढ़ाना, ठीक है ना। तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट के लिए हम लोग कांस्टेंट हेड कर्व बनाते हैं। तो अलग अलग, जैसे सबसे पहले पेल्टन व्हील के लिए, पेल्टन टरबाइन के लिए, तो ये कर्व्स किस किस के बीच में बनता है, तो याद रखिएगा ये कर्व बनता है आपका यूनिट डिस्चार्ज और यूनिट स्पीड के बीच में। तो याद रखिए जो कर्व बनते हैं आपके वो बनते हैं यूनिट डिस्चार्ज और यूनिट स्पीड्स के बीच में। तो कई बार ये क्वेश्चन भी आया पेपर में कि constant head curves are the curves between unit discharge and unit speed. तो कांस्टेंट हेड कर्व जो है वो किस किस के बीच में बनते हैं, तो ये भी आपसे पूछेगा कहीं, तो आप ध्यान रखेंगे that is unit discharge और यूनिट स्पीड के बीच में। तो ये होता है हमारा QU unit discharge और ये होता है हमारी NU that is unit speed, इनके बीच में। तो अगर हम बात करते हैं पेल्टन टरबाइन की, तो याद रखिए पेल्टन टरबाइन जो है वो काइनेटिक एनर्जी बेस्ड है, ठीक है ना। तो जैसे जैसे हम गेट ओपन करेंगे वैसे वैसे उसकी यूनिट स्पीड बढ़ेगी, लेकिन डिस्चार्ज जो है वो कांस्टेंट बना रहता है। क्यों? क्योंकि उसमें कोई केसिंग नहीं है। तो इसीलिए यहां पे अगर हमने 25% गेट ओपन किया है तो उस 25% पे स्पीड जो है वो कंटिन्यूस बढ़ती रहेगी एट कांस्टेंट डिस्चार्ज, ठीक है। 25% को हम 1/4 गेट ओपनिंग भी बोल सकते हैं, तो इसको हम 1/4 गेट ओपनिंग भी बोल सकते हैं और 25% गेट ओपनिंग भी बोल सकते हैं। उसके बाद हमने और किया 50% constant at 50%, that is half gate open और 50%। तो पेपर में कोई भी लैंग्वेज आ सकती है आपको। उसके बाद अगेन हमने 75%, तो that is 3/4 gate opening और 75%। उसके बाद last that is full gate opening और 100% गेट ओपनिंग। तो आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है कि पेल्टन टरबाइन का जो है डिस्चार्ज में कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपकी सिर्फ स्पीड बढ़ती रहेगी, जैसे जैसे गेट ओपन होता रहेगा उसकी सिर्फ स्पीड ही है जो है वो कांस्टेंट चलती रहेगी, सिंपल। बस अब आपको यही चीज उल्टी ध्यान रखनी है फ्रांसिस और कैप्लन में, because it will change the discharge. Francis और कैप्लन जब आप बना रहे हैं तो इस चीज का ध्यान रखेंगे कि जब हम सेम ग्राफ फ्रांसिस के लिए ड्रॉ करेंगे तो ये ग्राफ एक ही ग्राफ में भी आता है कई बार, अभी बताऊंगा कैसे, ठीक है ना। तो यहां पे याद रखिए, दिख रहा है प्रॉपर, ठीक है, कोई नहीं दिख रहा है। तो यहां पे याद रखिए ये ग्राफ एक ग्राफ में भी आता है, तो किस तरह से है सेम। अब यहां पे याद रखिएगा फ्रांसिस में क्या होता है कि फ्रांसिस में हम जैसे जैसे गेट ओपन करते हैं, अब ये एक्सियल फ्लो नहीं है, ये रेडियल फ्लो है। तो रेडियल फ्लो में क्या होता है, डिस्चार्ज हमेशा क्या होगा, जैसे जैसे स्पीड आपकी इंक्रीज करेगी डिस्चार्ज हमेशा घटता रहेगा। तो यहां पे जैसे जैसे हम स्पीड इंक्रीज करेंगे डिस्चार्ज will goes down. तो this is 25% gate opening, this is आपका 50% gate opening, this is 75% gate opening, और उसके बाद फुल गेट ओपनिंग में ऐसे, तो that is full gate opening. तो स्टार्ट वैल्यू मैक्सिमम डिस्चार्ज से होती है, लेकिन जैसे जैसे यूनिट स्पीड बढ़ेगी, स्पीड टरबाइन की बढ़ती रहेगी, तो डिस्चार्ज जो है वो कम होता रहेगा, ठीक है ना। इसके पीछे कई कारण भी हैं। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से जो है वो पानी जो है वो बहुत आउटसाइड में जाता है, केसिंग बंद है तो वही पानी फैल जाता है, जिससे डिस्चार्ज जो है वो कम होता है और उसी पानी से जो है प्रेशर ज्यादा डेवलप होता है। तो इस तरह से जो है यहाँ पे कमी होती रहती है सिंपली फ्रांसिस में, क्योंकि रेडियल फ्लो है तो पानी उसमें ज्यादा घूमता है, ठीक है। जब हम यही बात करते हैं कैप्लन के लिए, तो ठीक कैप्लन में ठीक इसका रिवर्स कर लीजिए। कैसे कि कैप्लन में क्या है, एक्सियल फ्लो है, बहुत तेजी से पानी आता है और बाहर निकल जाता है, जिससे डिस्चार्ज जो है आपकी स्पीड बढ़ाने के साथ साथ बढ़ेगा। तो सेम आप स्ट्रेट लाइंस में ऊपर इसको ऊपर खींच सकते हैं कुछ इस तरह से, सेम, ठीक है। इस ग्राफ को हम याद रखिए स्ट्रेट लाइंस में भी दिखा देते हैं सेम ऐसे। तो यहां पे आप कहेंगे that is 25% gate opening, 50% gate opening, 75% gate opening and आपका 100 फुल गेट ओपनिंग। तो याद रखिए अगर आपको कहीं पर भी आपको सेम ग्राफ देता है इनके बीच में, ठीक है ना, तो इनके बीच में अगर कॉमन ग्राफ भी आता है तो बस याद रखिए जो स्ट्रेट लाइन होगा वो पेल्टन व्हील होगा, जो ऊपर जा रहा होगा वो कैप्लन होगा, जो नीचे जा रहा होगा वो फ्रांसिस होगा। तो ये तीनों एक लाइन में भी ड्रॉ हो सकते हैं कि इसी में मान लीजिए एक सीधा कर दिया, एक नीचे कर दिया, एक ऊपर कर दिया, तो भी आप आराम से यहाँ पे फ्रांसिस कैप्लन और जो है वो बता सकते हैं। तो ये main characteristic curve जो है बच्चों ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है।